नमस्कार दोस्तों, UCO BANK ने अपनी इंटरनेट बैंकिंग का इंटरफेस बिल्कुल ही अपडेट कर दिया गया है। आपको काफ़ी कुछ इसमें ऑप्शंस नए मिलेंगे और जो यूज़र पुरानी UCO BANK की इंटरनेट बैंकिंग को यूज़ करते रहे हैं उनके लिए अभी ये नई यूज़र इंटरनेट बैंकिंग चलाने में कुछ असुविधा हो रही है। उस असुविधा को दूर करने के लिए आज की ये वीडियो एक detail introduction video on UCO bank की इंटरनेट बैंकिंग की फैसिलिटी के ऊपर। चलिए वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों। यूको की इंटरनेट बैंकिंग में लॉगिन करने के लिए हमारे पास दो विकल्प हैं। एक तो यूको में जा गूगल में जाके हम UCO bank का ई बैंकिंग सर्च करेंगे। दूसरा है UCO BANK की website के ऊपर जाके हम यूको इंटरनेट बैंकिंग को सिलेक्ट करेंगे। उसके बाद हमें कुछ इस तरह का पेज खुलेगा। उस पेज के ऊपर हमें लेफ़्ट साइड में ऊपर कॉर्नर लॉगिन करने के ऊपर कहेंगे login and password reset. Password reset के ऊपर मैंने एक पहले वीडियो बनाई है यूको इंटरनेट बैंकिंग के ऊपर। अगर आपकी पासवर्ड रीसेट में यूज़र आईडी ब्लॉक में, यूज़र आईडी लॉक में कोई प्रॉब्लम है तो आप पासवर्ड रीसेट करके उस वीडियो को देख के इस इसमें हेल्प ले सकते हैं। या आज हम करेंगे लॉगिन। लॉगिन के ऊपर क्लिक करने के बाद हमें कुछ ये इंटरफेस खुलेगा। यहाँ पे लेफ़्ट साइड में ऊपर कॉर्नर में आप देख रहे हो net banking login. इसको क्लिक करने के बाद हमारे पास दो ऑप्शन खुलती हैं, एक तो रिटेल लॉगिन, एक कॉरपोरेट लॉगिन। अगर आपका UCO BANK में करंट अकाउंट है जहाँ कोई सी कैश क्रेडिट है, लिमिट है, तो आप कॉरपोरेट लॉगिन में जाएंगे। अगर आपका सेविंग अकाउंट है तो आप रिटेल लॉगिन में जाएंगे। रिटेल लॉगिन में हम क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद हमें अपनी यूज़र आईडी और नीचे दिया कैप्चा कोड भर लेना है। कैप्चा कोड भरने के बाद, इससे पहले दोस्तों एक मैं आपको बात बता दूं कि नीचे एक व्यू दिया गया है, view smartphone and view desktop. आपको हमेशा इसको लॉगिन करने से पहले इसका जो व्यू ऑप्शंस है उसको डेस्कटॉप कर लेना है। आपको सारी ऑप्शंस अच्छी तरह से विजिबल होंगी। यूज़र आईडी और नीचे कैप्चा कोड भरने के बाद आपको यहाँ पे लॉगिन कर देना है। लॉगिन करने के बाद आपको यहाँ पे एक ओटीपी मिलेगा आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर। रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर के ऊपर जो भी आपको ओटीपी मिला होगा उसको यहाँ के भरने के बाद आपको कंटिन्यू पे क्लिक कर देना है। कंटिन्यू पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो फर्स्ट टाइम अगर आप इस UCO BANK की नए website में लॉगिन कर रहे हैं तो आपको टर्म एंड कंडीशन देखने को मिलेंगी। सिर्फ फर्स्ट टाइम दिखेंगी, दूसरी टाइम आपको ये नहीं दिखेंगी। टर्म एंड कंडीशन को स्क्रॉल डाउन कर देना है। सबसे नीचे जाके आपको एक ऑप्शन दिखेगी डिस एग्री डिसएग्री। एग्री पे क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ फ्रेज खुलेगा। फर्स्ट टाइम ये नए इंटरफेस में UCO BANK के यहाँ पे कुछ सिक्योरिटी रीज़न की वजह से कुछ और इम्प्रूवमेंट की गई है। फ्रेज में आप कुछ भी लिख सकते हैं अपने यहाँ नीचे कुछ पिक आप सेलेक्ट कर सकते हैं, जैसे कि फॉर एग्जांपल हमने यहाँ पे लिख दिया वंडरफुल लाइफ और नीचे यहाँ पे एक पिक को सिलेक्ट करने के बाद हमने यहाँ पे कर दिया लॉगिन। लॉगिन करने के बाद हमारे सामने डैशबोर्ड ओपन हो जाएगा UCO BANK की इंटरनेट बैंकिंग का। डैशबोर्ड के ऊपर ही सबसे पहले हमें अपना नाम दिखेगा, नीचे लास्ट लॉगिन का टाइम दिखेगा और उसके नीचे हमें डैशबोर्ड के ऊपर अपना ऑपरेटिव अकाउंट, जितने भी आपके अकाउंट होंगे वो सारे आपको यहाँ पे दिखेंगे। इसमें दोस्तों आप डैशबोर्ड के ऊपर अपने अकाउंट नंबर के ऊपर कैसे ही आप क्लिक करोगे, क्लिक करने के बाद आपको मिल जाएगी आपके खाते की डिटेल, आपका खाता नंबर, आपका नाम और आईएफएससी कोड एक्टिव है या नहीं, इनएक्टिव है, सेविंग अकाउंट है, ओपन कब हुआ था, करेंसी कौन सी थी, इस तरह की इंफॉर्मेशन आपके इस डैशबोर्ड के ऊपर ही आपको मिल जाएगी। और इसके बाद अगर आप नीचे राइट साइड में दिए गए तीन डॉट को क्लिक करेंगे और आपको दिखेगी view mini statement. Mini statement आपके खाते की आपको डैशबोर्ड के ऊपर ही मिल जाएगी। मिनी स्टेटमेंट में आपको अपने खाते की कुछ लेटेस्ट जो ट्रांजैक्शन आपने कर रखी हैं उनकी जानकारी आपको मिल जाएगी डैशबोर्ड के ऊपर ही। और सबसे नीचे दिए दोस्तों फैसिलिटी जो UCO BANK ने अपने इस इंटरफेस को अपडेट किया है website को, उसमें आपको बहुत सारी यूज़र फ्रेंडली चीज़ें मिल देखने को मिलेंगी। जैसे कि सबसे नीचे दिया गया है डाउनलोड। अगर आप अपनी मिनी स्टेटमेंट को डाउनलोड करना चाहते हो और आपको नीचे तीन ऑप्शंस मिलते हैं, PDF, Excel and text format में आप इसको डाउनलोड करके रख सकते हो अपने कंप्यूटर में, अपने स्मार्टफोन में। और नेक्स्ट है दोस्तों, ऊपर आपको राइट साइड में आपका नाम दिखेगा, नाम लिखा हुआ, उसके ऊपर आप क्लिक करेंगे और आपको आ, कुछ ऑप्शंस खुलेंगे जिसमें personal setting, security setting, preference आप रख सकते हो अपने मुताबिक। आल कस्टमर आईडीज़ आपको यहाँ पे दिखाएगा। Prevent session time out, session पाँच मिनट में सेशन टाइम आउट हो जाएगा अगर आप कोई भी एक्टिविटी नहीं करते। नीचे दोस्तों UCO BANK के कस्टमर केयर की website, ईमेल आईडी, उनका फ़ोन नंबर यहाँ पे दिया गया है। ये आपकी सुविधा के लिए डैशबोर्ड के ऊपर ही आपके नाम के ऊपर क्लिक करने के ऊपर आपको मिल जाता है। डिटेल में जानकारी के लिए आगे चलते हैं दोस्तों। लेफ्ट साइड में जो हमें तीन लाइनें दी गई हैं उसके ऊपर क्लिक करेंगे। करने के बाद आपको मेन आपको यहाँ पे चार ऑप्शंस दिखेंगे, account, dashboard, account and transaction. My account के ऊपर आप अगर आप क्लिक करोगे तो आपको अपने सारे अकाउंट यहाँ के पे देखेंगे। अगर आपका कोई सेविंग अकाउंट है, कोई डिपॉजिट अकाउंट है, आरडी एफडीआर है वो यहाँ पे, एंड कोई लोन अकाउंट है वो भी यहाँ पे आपको दिखेगा। तीनों ऑप्शंस में जाके आपको यूज़र फ्रेंडली ऑप्शंस मिलेंगे यहाँ पे। वो मैं इसलिए कह रहा हूँ कि जब आप यहाँ पे लॉगिन करोगे, इन इन देखोगे तो आपको अपने खाता number, maturity date, deposit amount, maturity की अमाउंट कितनी मिलेगी और सबसे लास्ट में आपको तीन डॉट मिलेंगे। डॉट के ऊपर तीन डॉट के ऊपर क्लिक करेंगे और आपको अलग अलग तरह के ऑप्शंस खुलेंगी।
फॉर एग्जांपल जैसे कि हमने लोन के ऊपर जाके यहाँ पे अमोर्टाइजेशन शेड्यूल यहाँ पे लिखा हुआ है। अगर आपके रीपेमेंट कैसे है, यहाँ पे आप तीन डॉट के ऊपर भी क्लिक करके repayment schedule, transaction history, simulate, reclosure and disbursement schedule यहाँ पे अपने लोन का देख सकते हो। सेविंग अकाउंट में भी आपको कुछ इस तरह की ऑप्शंस मिलेंगे, account statement, request chequebook, request demand draft. ये आपको अपने अकाउंट्स के ऊपर ही तीन डॉट के ऊपर ही आपको ये ऑप्शंस देखने को मिलेंगी। नेक्स्ट दोस्तों चलते हैं ट्रांजैक्शन में। आ, अगर आप अकाउंट्स में नीचे एक और अकाउंट्स की ऑप्शन दी गई है, वहाँ पे जाके आपको तीन ऑप्शन और मिलेगी, बैलेंस, ट्रांजैक्शन इन्फो, FATCA declaration, insure issuance of the TDS certificate. TDS certificate यहाँ पे आप लिख सकते हो, जहाँ फिर अपने बैलेंस ट्रांजैक्शन देख सकते हो यहाँ पे। नेक्स्ट ऑप्शन आती है ट्रांजैक्शन ऑप्शन। ट्रांजैक्शन ऑप्शन सबके लिए बहुत ही महत्वपूर्ण होती है, इंपॉर्टेंट इसलिए कह रहा हूँ क्योंकि यहाँ पे आपको फंड ट्रांसफ़र करने होते हैं इधर से उधर, UCO BANK में दा किसी और बैंक अकाउंट में, और उसके लिए सबसे आपको महत्वपूर्ण यहाँ पे ऑप्शंस मिलेंगी। ट्रांजैक्शन में जाके इनिशिएट फंड ट्रांसफ़र, यहाँ पे N E F T R T G S की सुविधा देखने को आपको यहाँ पे मिलेंगी। N E F T R T G S में जैसे ही आप क्लिक करेंगे और आपके सामने N E F T R T G S का एक फॉर्म ओपन हो जाएगा। फॉर्म को आपको भर देना है, सिंपल सा फॉर्म है। फ्रीक्वेंसी टाइप, इसमें आपको दूसरी फैसिलिटी जो दूसरी यहाँ पे ये मिलेगी कि वन टाइम जहाँ फिर आप एक रेकरिंग किसी को पेमेंट करना चाहते हो वो फ्रीक्वेंसी आप यहाँ से चुन सकते हो। इनिशिएटर आप खुद हो, आपको अपना अकाउंट नंबर सेलेक्ट कर लेना है। नीचे counter party type, counter party type क्योंकि यहाँ पे हमारे कोई भी काउंटर पार्टी टाइप यहाँ पे एंटर नहीं की। काउंटर पार्टी दोस्तों आपको थोड़ा सा मैं ब्रीफ कर दूँ कि जो पहले वर्जन था UCO BANK का उसमें बेनिफिशियरी डिटेल होता था। बेनिफिशियरी जितने भी आपने ऐड कर रखे होंगे वो आपको यहाँ पे उसका नाम चेंज कर दिया गया है। काउंटर पार्टी टाइप होगा, काउंटर पार्टी डिटेल होगा, जितने भी आपके पर्सन यहाँ पे शो करेंगे। अमाउंट नेटवर्क यहाँ पे सिलेक्ट कर लेना है, एनईएफटी कर रहे हैं या फिर आरटीजीएस कर रहे हैं। नीचे आपको अर्जेंट पेमेंट करनी है, येस और नो रिमार्क्स भर देना है और नीचे आपको बॉक्स पे क्लिक करना है, term and condition. Term and conditions के बॉक्स के ऊपर क्लिक करने ही ते ही आपको टर्म एंड कंडीशन ओपन हो जाएंगी, उसको आपको ओके कर देना है। और नीचे आपको सारी डिटेल भरने के बाद कंटिन्यू पे क्लिक करके आपको आगे प्रोसीड करके N E F T R T G S आप कर सकते हैं। इसमें दोस्तों एक और ज़रूरी बात मैं आपको और बता दूं, जैसे कि हमने थंबनेल के ऊपर भी लिखा था कि manage counter party beneficiary detail, जिसकी मैंने अभी अभी बात की है, beneficiary डिटेल या फिर काउंटर पार्टी डिटेल, इसको आप मैनेज कर सकते हो। आप देख सकते हो कि आपने कितने बेनिफिशियरी, कितने कितने काउंटर पार्टी ऐड कर रखे हैं। अगर आपने कोई नहीं ऐड कर रखा, आपको नया से ऐड करना है तो ऐड करने के लिए ऐड काउंटर पार्टी पे जाएंगे। ऊपर दोस्तों दो ऑप्शंस दे रखी हैं, UCO bank and other bank. अगर आपका जो अकाउंट है वो UCO BANK में है और UCO BANK का ही खाता आप ऐड करना चाहते हो और UCO BANK में आप डिटेल फिल करोगे अगर आप UCO BANK के किसी खाते को यहाँ पे ऐड करना चाहते हो और उसके लिए आपको सिंपल सा फॉर्म भरना होगा, खाता नंबर दो बार, निकनेम और खाते की टाइप लिख के कंटिन्यू क्लिक कर देना है। कंटिन्यू क्लिक करने के बाद आपके सामने UCO BANK के खाते की डिटेल आ जाएगी। डिटेल आने के बाद इसको आप एक बार दोबारा से रीचेक करेंगे और फाइनली सबमिट कर देंगे। फाइनली सबमिट आपको transaction password one time OTP आएगा, कंफर्म डिटेल पे क्लिक करेंगे और आपका UCO BANK का जो भी अकाउंट आपने भरा है वो ऐड हो जाएगा आपके काउंटर पार्टी डिटेल में। और इसको टाइम लगेगा चार घंटे। चार घंटे के बाद ये ऐप एक्टिवेट होगा। चार घंटे से पहले आप कोई भी फंड ट्रांसफ़र नहीं कर सकते। दूसरी ऑप्शन को देख लेते हैं दोस्तों, अदर बैंक। अदर बैंक में जाएंगे और वहाँ पे आपको थोड़ा सा फॉर्म लेंथी मिलेगा। लेंथी इसलिए क्योंकि अदर बैंक की डिटेल आपको भरनी होती है। अदर बैंक के जैसे कि उसके खाते का नाम, खाते में निक नेम क्या है, बैंक आइडेंटिफायर। बैंक आइडेंटिफायर ये है कि दोस्तों कि आईएफएससी कोड, आईएफएससी कोड भर के भरने के बाद आपको लुकअप के क्लिक करना है। लुकअप करने के बाद आपको पता चल जाएगा कि ये जो मैंने आईएफएससी कोड भरा है ये सही है या नहीं है। नेक्स्ट आपके खाते की टाइप, खाते की टाइप आपको यहाँ पे सिलेक्ट कर लेनी है और इसके नीचे दिया गया है आपको स्टेट। स्टेट यहाँ पे आपको लुकअप करनी है। आपकी जो भी स्टेट होगी वैसे आप भरेंगे तो एरर आने की संभावना है। लुकअप करने के बाद आप अपने स्टेट की फिल कर सकते हो और नीचे कंटिन्यू पे क्लिक करोगे। कंटिन्यू पे क्लिक करोगे और आपको प्रीव्यू एंड कंफर्मेशन दिखाएगा। समरी दिखाने के बाद फाइनल सबमिट करने के बाद आपको यहाँ पे वही ऑप्शन दोबारा दिखाएगा कि आपका जो अदर बैंक का जो काउंटर पार्टी आपने ऐड किया है ये चार घंटे के बाद एक्टिवेट होगा। इसी तरह दोस्तों आप लेफ़्ट साइड जो तीन बिंदियाँ वाले ऑप्शन पे जाके आप अपने खाते की जितने भी आपने काउंटर पार्टी ऐड किए हैं वो भी आप देख सकते हो। ये थी तो दोस्तों आज की डिटेल एक रिव्यू UCO BANK की इंटरनेट बैंकिंग के न्यू इंटरफेस का। बहुत ही अच्छी ऑप्शंस, बहुत ही ढंग से इसको एक कंपाइल किया है UCO BANK ने। जो प्रीवियस इंटरनेट बैंकिंग थी उसमें सिक्योरिटी रीज़न के अलावा थोड़ा कम था, लेकिन इसमें थोड़ी सिक्योरिटी बढ़ा दी गई है। बहुत ही सिंपल से ऑप्शंस में आप इसमें अपना लॉगिन करके ट्रांजैक्शन कर सकते हो। ये तो थी दोस्तों वीडियो UCO BANK के नए इंटरनेट बैंकिंग के इंटरफेस के ऊपर। अगर आपको इसमें कोई भी ऑप्शंस डिटेल में जानकारी लेनी है या फिर किसी ऑप्शंस के ऊपर अलग से वीडियो चाहिए तो वीडियो के नीचे दिए गए कमेंट सेक्शन में कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। Thank you for watching this video.